कभी-कभी कुछ पुराने गाने जिंदगी को कितना माने देती हैं, यह तो समय के साथ सामने आ जाता है। जाना था जापान, पहुंच गए चीन, इनको सत्यता में परिवर्तित करता है आबकारी विभाग का एक सिपाही। मामला सिविल लाइन थाना क्षेत्र के एक शादी के गेस्ट हाउस का है, जहां पर 30 लोगों की परमिशन लेकर आबकारी के एक सिपाही ने अपनी बिटिया की शादी में बुला लिए 200 से ज्यादा लोग। और आश्चर्य की बात तो यह रही कि मात्र 500 मीटर के दायरे में सिविल लाइन की पुलिस चौकी को इस बात की कोई खबर ही नहीं मिल पाई। सोशल मीडिया पर जब यह इस पार्टी की तस्वीर सामने आई तो आनन-फानन में जिला प्रशासन हरकत में आया और दोनों पक्षों में लगभग 15 लोगों को गिरफ्तार किया गया। बताया जा रहा है कि इस शादी में कुल 30 लोगों के आने की परमिशन दी गई थी, लेकिन अपने रुतबे और ध्वज के चलते सिपाही ने लगभग 200 या उससे ज्यादा ही लोग शादी में आमंत्रित कर बैठा। रातों रात इनके खिलाफ मुकदमा कायम कर 15 लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है।
कल एक विवाह कार्यक्रम में जो सिविल लाइंस के अंतर्गत हो रहा था, वहाँ लगभग डेढ़ सौ से 200 लोग के उपस्थित होने की सूचना प्राप्त हुई थी। इस पर मजिस्ट्रेट और पुलिस क्षेत्राधिकारी पहुँच करके उन्होंने वहाँ कार्रवाई करी थी। पंद्रह लोगों को उसमें जो मास्क भी नहीं लगाए थे, बिल्कुल सोशल डिस्टेंसिंग नहीं किए थे, आयोजक थे, उन्हें अरेस्ट भी किया गया है और उनके खिलाफ अभियोग भी पंजीकृत किया गया है। इसीलिए जानकारी होने पर ही कार्रवाई हुई है और चूँकि परमिशन 30 लोगों की थी और वहाँ डेढ़ सौ लोग इकट्ठा थे, इसीलिए कार्रवाई की गई है।